जैहिन दोस्तो, PNB यहनकी पंजाब नाशनल बैंक जो लार्ज क्याप का स्टॉक है और 87 नंबर पर रांग कर रहा है, इस स्टॉक के उपर आज हम स्टडी करने वाले हैं, सो शुरू करते हैं, मार्केट के आप राउन 47,458 करोड्स, स्टॉक की पी 19, 52 वीक 26 रुपे और 52 व प्राफिट के उपर घ्यान देंगे, हम तो पिछले चार कॉर्टर का चेक करेंगे, तो जून 2020 में माइनस 3060 करोड़, फिर सप्टेंबर में सुरुदार हुआ, माइनस 1500 करोड़, फिर गिरावट थोड़ी बड़ी, माइनस 1970 करोड़, फिर से गिरावट और बड़ी, माइन और फिर से गिरावट 940, यहां पर मार्श में, यहां पर स्टेबिलिटी देखने मिल रहे हैं, को ऐसा बड़ा खास मूव उपर या नीचे की तरफ नहीं, नेट प्रॉफिट माइनस 820 था मार्श में, फिर जून में 540 के असपास, फिर सप्टेंबर में 576 बड़त, फिर स 0.71, चोटी से गिरावट 0.67, सो नमबर जो है स्टेबल थे, बडम किया सकते हैं, मार्श 2021 में, प्रॉफिट प्रॉफिट भीफोर टैक्स, फिर नेट प्रॉफिट और EPS में, फिर से थोड़ी गिरावट देखने मिल रहे हैं, यहां पर जो है, पिछले चारों कॉर्टर का नेगिटिव नमबर जो है, सेकंड हायस नेगिटिव नमबर यहां पर पोस्ट को है, पिछले चारों के बात करें, तो, नेक्सिट बैलन्स इट बारिंग की बात करें, तो तक्रीबन 7,70,000 क्रोड की बारिंग है, और बारिंग से इतने जादा क्यों होती है, फैनाश इंसि करते हैं तो इसलिए बॉरिंग्स यहां पर जाता होती है एंड एसेट्स देखें बैंक के पास कितने हैं तकरीबन साड़े आठ लाग करोड के एसेट्स है बैंक के पास नाव इन्वेस्टर पैटन यानिकी शेरोलिंग पैटन को देखेंगे तो प्रमोटर 76.87 परसंट विद और यह है चार्ट पैटन ऑक्टोबर नौवेंबर महने के बाद से लेटिस अरॉंट साथ आठ महने का एंस्ट्रडी करेंगे किस तरह से काम कर रहा है तो कि अहां पर देखें स्टॉप जो है यहां पर देखें स्टॉप ने आपर एक ट्रैंगल पैटन को अपनी मिल रहा है देखने मिल रहा है यहां पर देखिए इसको पैटन के अंदर ही फिर से और इक और पर कर देखे यह पर फिर से अपना वह जो हाइटा नप उसके ऊपर स्टॉक निकल गया था जस्ट फॉर वंडे यह जो कर्व ना उसका में कलर बदल देता हूं ताकि कोई कन्फूजन ना रहे हैं इसे थोड़ा में ठिक कर देता हूं चीक है देख लीजिए और एक जो हाइलाइट है यहां पर यहां पर किस तरह से काम करें यह जारा है तो आगे जाके जो है रेंजर नेरो हो जाएगी है अको मैं लगा था 46.35 वह जो है डंसर ब्रेंट jedem iy अगर स्कॉपर जाना थो यह दिख प्रेकाउट करने कोशिश कर रहा है अगर स्टॉक इसके उपर निकलता है तो 46.35 के उपर सबसे पहले मैं सबसे पहले मैं यहां पर आप देख लिए जब स्टॉक गिरा था आप देख लिए जैसाग किस तरह से वन पर नीचे आइए यह आपर है देख लिए इसी के आसपास सपोर्ट लिया था जब स्टॉक गिर रहा था यह लाइन को थोड़ा में थिन कर देता हूं देख लिए फिफ्टीवन और वह वन वे गिरा था इसी रेंज में नीचे मतलब सपोर्ट लेके उचला था और वही लेवल जो सपोर्ट और रोल प्लेट लेकर रहे थे आने आले दिनों में वह उपर की तरफ रोल प्लेट गरेंगे देट इस फिफ्टीवन और नेक्स्ट फिफ्टीफ़ ओके तो यह दो लाइन्स में रिफरेंस के लिए ड्रॉक की ते अब मैं इसको निकाल देता हूं निकाल दिया है मैंने और ए यहां पर उसके पास आया था दो पार आया था फिर नीचे लगा तो के इस बात का ध्यान दीजिएगा और हां यह जो ट्रेड है इसने ट्रिक स्टॉप लोस लगा सकते हैं डर लगता है तो करने के लिए और एक चीज में आपको बतादोर वह क्या है वह यह जो है किस तरह से काम कर रहा है आप देख लिजिए यहां पर to पर यहां देख लिए अए इस प्रेंगल की जो पैटन है उसमें काम कर रहा है धीरे धिरे करके यह जो ट्रेंड आपे वहां पर सपोट लेके ओपर जाने की पूरी कोषिस कर रहा इन फेक्ट इस बार ना इसा लग रहा तीसरी बार यहां पे था सब्सक्राइब का रहा जाती तो कभी कभी ही जाती है तो इस बार मुझे से लग तर्ड फार्ट I woke clear हो जाए और ती तरह करते करते आगे जाके तो देना ही है इस बात को ध्यान में जरूर रखेगा सारे लेवल्स को नूट जरूर कीजेगा अगर PNB में आपकी पोजिशन है या बनाने का प्लान कर रहे हैं तो अगर आपको हमारे टेलिग्राम चैनल से जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक् हमारे साथ जुड़ सकते हो और वीडियो पसंद आए होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जय हिंद वंदे महतरम